नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है पांच फरवरी, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब सरकारी स्कूल के बच्चे भी कंप्यूटर में होंगे फर्राटेदार। सामूहिक नलकूप योजना का लाभ उठाने के लिए किसान करे आवेदन। बारहवीं बोर्ड में परीक्षा केंद्र की चार दीवारी फांदने वालों पर बड़ी कार्रवाई। स्मार्ट बिजली prepaid मीटर के उपभोक्ताओं को इस परेशानी से मिलेगी राहत। जीत हासिल करने के लिए भारत को नौ विकेट तो इंग्लैंड को चाहिए तीन सौ बत्तीस रन। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की पच्चीस बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Union Bank में specialist ऑफिसर के पदों पर निकली भर्ती। वैसे अभ्यर्थी जो बैंक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सुनहरा अवसर है। दरअसल Union Bank of India द्वारा specialist ऑफिसर के पदों पर भर्ती निकाली गई है। यह भर्ती कुल छह सौ छह पदों पर आई है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website Union Bank dot C O dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तारीख तेईस फरवरी दो हज़ार चौबीस है। इस भर्ती के लिए आपको आवेदन शुल्क के रूप में आठ सौ पचास रुपए देने होंगे। वहीं आरक्षित उम्मीदवारों को महज एक सौ पचहत्तर रुपए ही देने होंगे। उम्मीदवारों का चयन ऑनलाइन परीक्षा, ग्रुप डिस्कशन, आवेदन स्क्रीनिंग या पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर लिया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता व अन्य पात्रता आप इसके नोटिफिकेशन से देख सकते हैं। अब सरकारी स्कूल के बच्चे भी कंप्यूटर में होंगे फराटेदार। अब बिहार के सरकारी स्कूलों में कंप्यूटर की विशेष शिक्षा छठी से बारहवीं क्लास तक के बच्चों को दी जाएगी। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद इसके लिए पाठ्यक्रम भी तैयार कर रहा। बच्चों को पाठ्यक्रम में प्रोग्रामिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के तहत आने वाले ब्लॉक चेन और चैट जीपीटी के बारे में पढ़ाया जाएगा, ताकि उन्हें स्कूल के बाद कंप्यूटर में उच्च शिक्षा हासिल करने में किसी तरह की परेशानी का सामना न करना पड़े। प्रोग्रामिंग की मूलभूत जानकारी कक्षा छह के बच्चों को भी दी जाएगी। इसके अलावा कक्षा के मुताबिक अन्य जानकारी भी साझा की जाएगी। इसका उद्देश्य है इन बच्चों को नई तकनीकों से अवगत कराना। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे Bimbisara जेल के बारे में। इसका नाम राजा Bimbisara के नाम पर रखा गया है। इन्होंने ही हर्यक राजवंश की स्थापना की थी। राजा Bimbisara गौतम बुद्ध के बहुत बड़े शिष्य थे, लेकिन उनके बेटे अजातशत्रु ने जेल में इन्हें कैद करवा दिया था। कैद करने के दौरान अजातशत्रु ने Bimbisara को अपने कारावास चुनने के लिए कहा। इस दौरान उन्होंने ऐसे स्थान को चुना जहां से गौतम बुद्ध को देखा जा सके। अजातशत्रु ने इसी स्थान पर अपने पिता को कैद किया था और तभी से लोग इसे Bimbisara जेल के नाम से जानने लगे। यहाँ से आपको गृद्धा कुट्टा हिल भी देखने को मिलेगी। यहाँ से दृश्य देखते बनते हैं। सामूहिक नलकूप योजना का लाभ उठाने के लिए किसान करे आवेदन। बिहार सरकार राज्य के किसानों के लिए सामूहिक नलकूप योजना चला रही है, जहां सूक्ष्म सिंचाई योजना के अंतर्गत अस्सी प्रतिशत तक का अनुदान किसानों को मिलेगा। इसकी जानकारी आईपीआरडी बिहार पर भी शेयर की गई है। इस योजना का लाभ उठाने के लिए आवेदन शुरू है। लघु और सीमांत वर्ग के सभी कृषकों के द्वारा सामूहिक नलकूप योजना में आवेदन करने के लिए डीबीटी में पंजीकृत और एमआई में आवेदित होना जरूरी है। इस योजना का लाभ लेने के लिए समूह के सभी कृषकों के पास कम से कम शून्य दशमलव पाँच एकड़ का रकबा होना जरूरी है। कृषकों के पास जमीन के साथ साथ साक्ष्य के लिए एलपीसी या ऑनलाइन या ऑफलाइन आवेदन रसीद संलग्न होना जरूरी है।
इस सामूहिक नलकूप को लगाने वाले जगह पर विद्युत स्रोत का भी होना जरूरी है। इस बिजली का भुगतान समूह खुद करेंगे। इसके अलावा इसका लाभ लेने वाले समूह को कम से कम सात वर्ष तक सूक्ष्म सिंचाई का उपयोग करना जरूरी होगा। अब इच्छुक किसान horticulture dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। यह योजना से संबंधित अधिक जानकारी के लिए जिला के सहायक निदेशक उद्यान से संपर्क कर सकते हैं या किसान call center एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक पाँच पाँच एक पर भी संपर्क कर सकते हैं। बारहवीं बोर्ड में परीक्षा केंद्र के चार दीवारी फांदने वालों पर बड़ी कार्रवाई। बारहवीं की बोर्ड परीक्षा चल रही है, लेकिन परीक्षा के दौरान कई परीक्षार्थी लेट पहुंचे, जिस वजह से उन्हें परीक्षा केंद्र के अंदर प्रवेश नहीं दिया गया। इस वजह से परीक्षार्थियों ने खूब हंगामा भी किया था। कई परीक्षार्थी तो परीक्षा केंद्र की चार दीवारी को फांद कर अंदर जाने की कोशिश कर रहे थे। अब ऐसे परीक्षार्थियों पर शिक्षा विभाग बड़ी कार्रवाई करने की तैयारी कर रहा है। दरअसल जिन परीक्षार्थियों ने इस तरह के कारनामे किए हैं, उन्हें अब दो साल तक परीक्षा देने की अनुमति नहीं दी जाएगी। साथ ही चार दीवारी फांदने वाले परीक्षार्थियों पर प्राथमिकी भी दर्ज की गई है। इस संबंध में बोर्ड द्वारा कहा गया है कि परीक्षा केंद्रों की चार दीवारी को फांदना आपराधिक कृत्य है। इससे कदाचार रहित परीक्षा संचालित प्रभावित होते हैं। स्मार्ट बिजली prepaid मीटर के उपभोक्ताओं को इस परेशानी से मिलेगी राहत। बिहार के लगभग अधिकतर जगहों पर लोगों को अब स्मार्ट बिजली prepaid मीटर की सुविधा दी जा रही है। मकान से लेकर दुकान तक स्मार्ट बिजली prepaid मीटर लगाए गए हैं, लेकिन कई वजह से बिजली ग्राहकों को नेटवर्क की वजह से थोड़ी बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। मीटर में पैसे होने के बावजूद भी बिजली गायब रहती है, लेकिन अब ऐसे लोगों को राहत मिलने वाली है। दरअसल स्मार्ट बिजली prepaid मीटर को बनाने वाली कंपनी ने निर्णय लिया है कि वे इस मीटर में पुश बटन लगाएगी। इसकी मदद से उपभोक्ता अब अड़तालीस घंटे तक बिजली की सुविधा ले पाएंगे। साथ ही उपभोक्ताओं का मीटर भी फिर से रिचार्ज हो जाएगा। धोखाधड़ी को लेकर केंद्रीय बैंक ने आम लोगों को सतर्क रहने की दी सलाह। भारतीय रिजर्व बैंक ने आम लोगों को धोखाधड़ी से सतर्क रहने की सलाह दी है। यह सलाह केवाईसी के संबंध में है। भारतीय रिजर्व बैंक ने केवाईसी अद्यतनीकरण के नाम पर धोखाधड़ी के प्रति आगाह किया है। साथ ही अज्ञात इकाइयों के साथ दस्तावेज साझा नहीं करने की सलाह दी है। बता दें कि इस वजह से धोखाधड़ी की घटना इधर लगातार आ रही है, जिसे देखते हुए आरबीआई द्वारा लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी गई है। केंद्रीय बैंक ने कहा है कि किसी के साथ भी अपने लॉगिन क्रेडेंशियल, कार्ड की जानकारी, पिन, पासवर्ड और ओटीपी साझा ना करें। साथ ही व्यक्तिगत जानकारी देने के लिए किसी तरह के ऐप डाउनलोड करने से बचें। दसवीं पास युवाओं के लिए बिहार के इस क्षेत्र में लग रहा Job camp. दसवीं और बारहवीं पास वैसे उम्मीदवार जो रोजगार और नौकरी की तलाश कर रहे हैं, तो उनके लिए यह सुनहरा अवसर है। दरअसल Gaya के अवर प्रादेशिक योजनालय द्वारा सात फरवरी को एक दिवसीय Job camp का आयोजन किया जा रहा। इस Job camp में एक कंपनी सिक्योरिटी गार्ड के 50 पदों पर बहाली करेगी। बहाली प्रक्रिया के लिए आपको किसी तरह के पैसे नहीं देने होंगे। इस Job camp में शामिल होने के लिए आपको जरूरी दस्तावेज लेकर आने होंगे।
साथ ही एनसीएस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन भी करना होगा। जिन भी उम्मीदवारों का चयन इस पोस्ट के लिए होगा, उन्हें आसनसोल में काम करने के लिए भेजा जाएगा। इसका आयोजन सुबह दस बजे से लेकर सुबह के चार बजे तक रहेगा। इस पद पर केवल पुरुषों की ही बहाली की जाएगी। चयनित उम्मीदवारों को वेतन के रूप में बारह हजार पाँच सौ रुपए और अन्य सुविधाएं दी जाएंगी। बिहार में भूमाफियाओं के खिलाफ तैयार हो रही है रणनीति। बिहार में भूमि विवाद के कारण कई बार मारपीट और गोलीबारी जैसी हिंसक घटनाएं देखने को मिलती हैं। ऐसी घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए प्रशासन तैयारी में जुट चुका है। इसके तहत उन लोगों की हिस्ट्री सीट तैयार की जाएगी जिन्होंने जमीन पर अवैध कब्जा किया है या एक जमीन को कई लोगों से बेचा है या जमीन पर धारा एक सौ चौवालीस लागू होने के बावजूद भी निर्माण कार्य कर रहे हैं। इस हिस्ट्री सीट को तैयार करने के बाद प्रशासन इसे हर थाने और अंचलों में भेजेगा ताकि यदि इस क्षेत्र में जमीन से जुड़ा कोई भी विवाद या घटना सामने आता है तो ऐसे लोगों को चिन्हित किया जा सके। साथ ही patna डीएम और दानापुर एसएसपी ने इस संबंध में कहा है कि इन भूमाफियाओं के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करें, इसमें किसी प्रकार की लापरवाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। patna डीएम ने स्कूल के समय में बदलाव करने के दिए आदेश। अभी हाल में ही ठंड को लेकर लगातार स्कूल के समय सीमा में बदलाव देखने को मिल रहा था। हालांकि अभी भले ही ठंड का सितम कम हुआ है, लेकिन ठंड का असर अभी भी बच्चों पर पड़ता दिखाई दे रहा। इसलिए patna के डीएम कपिल अशोक ने जिले के सभी निजी और सरकारी स्कूलों के समय में परिवर्तन करने के आदेश दिए हैं। इस नए बदलाव के मुताबिक सुबह के आठ बजे से लेकर शाम के पांच बजे तक सभी कक्षाओं का संचालन पांच से दस फरवरी तक होगा। जिला के आंगनबाड़ी और कोचिंग संस्थानों को भी यही आदेश दिया गया है। हालांकि बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी को लेकर चलाए जा रहे मिशन दक्ष पर यह समय सीमा लागू नहीं किए जाएंगे। बता दें कि प्रदेश के कुछ स्कूलों में इस ठंड की वजह से बच्चों की तबीयत अचानक से बिगड़ने की खबर सामने आई थी, जिसके बाद patna डीएम ने इस तरह के फैसले लिए। छह फरवरी को नीतीश कैबिनेट की होगी बैठक। छह फरवरी को एनडीए सरकार की दूसरी कैबिनेट बैठक होने वाली है। इसकी अध्यक्षता CM Nitish Kumar करने वाले हैं। बैठक सुबह साढ़े ग्यारह बजे शुरू होगी। इस बैठक में उप मुख्यमंत्री Samrat Chaudhary और विजय कुमार सिन्हा और मंत्रिमंडल के अन्य कई सदस्य शामिल होंगे। बता दें कि इससे पहले यह बैठक उनतीस जनवरी को हुई थी। इस दौरान चार एजेंडों पर मुहर लगी थी। बिहार के तीन सौ अठारह प्रखंडों में उद्यान पदाधिकारियों की होगी नियुक्ति। उद्यान पदाधिकारियों की नियुक्ति जल्द ही राज्य के तीन सौ अठारह प्रखंडों में होने वाली है। इन पदाधिकारियों की नियुक्ति को लेकर कृषि विभाग ने बीपीएससी को सामान्य प्रशासन के माध्यम से रिक्ति भेज दी है। बता दें कि उद्यान से जुड़ी कई योजनाएं उद्यान पदाधिकारियों की कमी से प्रभावित हो रही हैं। बता दें कि नियमित उद्यान पदाधिकारी केवल चालीस प्रखंडों में ही हैं। वहीं संविदा पर एक सौ अड़तालीस प्रखंडों पर उद्यान पदाधिकारी हैं। मालूम हो कि जिन भी उम्मीदवारों की नियुक्ति इस पद पर की जाएगी उनके लिए जरूरी है कि उन्होंने बीएससी एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर के साथ पढ़ाई की हो। उम्मीदवारों का चयन बीएससी लिखित परीक्षा और इंटरव्यू के आधार पर ही होगा। इन पदाधिकारियों के आने से बागवानी से जुड़ी योजनाएं गांव तक पहुंचेंगी।
Pankaj Tripathi को लेकर शिल्पा शेट्टी ने कह दी ये बात। अभी हाल में शिल्पा शेट्टी की इंडियन पुलिस फोर्स नाम की वेब सीरीज ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हुई है। इस सीरीज को लेकर शिल्पा खूब सुर्खियां भी बटोर रही। अब इसी बीच अपने इस सीरीज को लेकर ओटीटी प्लेटफॉर्म पर बात की है, जहां उन्होंने Pankaj Tripathi और विक्रांत मैसी की चर्चा की। तो शिल्पा ने कहा कि अलग अलग प्लेटफॉर्म के जरिए अपने काम से दर्शकों का प्यार पाना, उनके द्वारा पसंद किया जाना अच्छा लगता है। आगे उन्होंने टैलेंट को सामने लाने के लिए ओटीटी सीन्स की प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि कोविड के समय में ऐसे कई सितारे थे जो इस प्लेटफॉर्म द्वारा बनाए गए थे, जिसमें से एक उदाहरण Pankaj Tripathi हैं। इतने लंबे समय तक इंडस्ट्री में रहने के चलते लोगों ने उनके टैलेंट को देखा और उनके टैलेंट में स्टार क्वालिटी थी। विक्रांत मैसी जैसे कई सितारे उनमें से एक हैं। बिहार के कई हिस्सों में 6 फरवरी तक बारिश की संभावना। बिहार में धूप के कारण भले ही ठंड और कोहरे का असर कम हो गया हो, लेकिन मौसम विभाग लगातार बारिश को लेकर पूर्वानुमान जारी कर रहा है। मौसम विभाग के मुताबिक 6 फरवरी तक patna में बारिश की संभावना देखी जा रही। साथ ही पश्चिमी विक्षोभ के कारण मौसम में बदलाव भी देखने को मिल रहा है। वहीं उत्तर पश्चिम बिहार, उत्तर मध्य बिहार, उत्तर पूर्व बिहार में आज का मौसम शुष्क रह सकता है, लेकिन दक्षिण पश्चिम बिहार, दक्षिण मध्य बिहार और दक्षिण पूर्व बिहार में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। प्रदेश में आज का अधिकतम तापमान 20 से 22 डिग्री रहने की संभावना जताई गई है। वहीं न्यूनतम तापमान 12 से 14 डिग्री और 10 से 12 डिग्री रहने की बात कही गई है। patna मेट्रो में दिखाई जाएगी बिहार के कल्चर की झलक। patna मेट्रो का काम बड़ी तेजी से चल रहा है। अब इसी को लेकर डीएमआरसी अधिकारी का बयान सामने आया है। उन्होंने बताया कि फरवरी 2027 तक patna में मेट्रो रेल सेवा शुरू हो सकती है, जिससे सबसे पहले मेट्रो का दो कॉरिडोर शुरू किया जाएगा। ये कॉरिडोर आईएसबीटी से patna जंक्शन वाया अशोक राजपथ ये कॉरिडोर आईएसबीटी से patna जंक्शन वाया अशोक राजपथ राजेंद्र नगर के लिए होगा। अधिकारी ने आगे बताया कि patna मेट्रो के 24 में से 12 स्टेशन अंडरग्राउंड बनाए गए हैं। ये दो से तीन लेयर में होंगे। इसमें से कॉनकॉर्स लेवल होगा। यहाँ पर सुरक्षा जांच, टिकट काउंटर समेत और भी कई सुविधाएं होंगी। साथ ही इसके एक एरिया में आपको बिहार के कल्चर की झलक भी देखने को मिलेगी, जिसके तहत भोजपुरी, मगही, मैथिली, तिरहुत और अंग क्षेत्र की संस्कृतियों को दीवारों पर दिखाए जाने की तैयारी है। सक्षमता परीक्षा को लेकर शिक्षक संघों के विरोधों के बीच Samrat Chaudhary का बयान आया सामने। बिहार में नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने के लिए शिक्षा विभाग उनकी सक्षमता परीक्षा ले रहा। इन नियोजित शिक्षकों को तीन बार समय दिया जाएगा। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक अब इन्हीं विरोधों के बीच उप मुख्यमंत्री Samrat Chaudhary का बयान भी सामने आया है। उन्होंने शिक्षक संघों की नाराजगी को लेकर कहा है कि इस संबंध में शिक्षक संघ के लोगों से बात की जाएगी, लेकिन गुणवत्ता और क्वांटिटी पर भी ध्यान रखा जाएगा। इस पर जरूर चिंता करनी चाहिए। बिहार के बच्चों के भविष्य का यह मामला है, जिसके लिए चिंता करना ही पड़ेगा, लेकिन शिक्षक संघों से बात किया जाएगा कि इसका क्या रास्ता हो सकता है।
बिहार में राजद ने जिला प्रभारियों की लिस्ट की जारी। बिहार में राजद आने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनाव को लेकर तैयारी कर रहे हैं। इसी कड़ी में राजद ने पूरे राज्य में कुल इकतालीस जिला प्रभारियों का चयन किया है, ताकि ये पार्टी और संगठन को बूथ स्तर पर मजबूत बना सके। इन जिला प्रभारियों की लिस्ट राजद प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह द्वारा जारी की गई है। बता दें कि बिहार में महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद बिहार में चुनाव को लेकर राजद की चुनौती बढ़ गई है, जिसके कारण पार्टी जोरों शोरों से इसकी तैयारी में जुटी है, ताकि किसी तरह की कोई कमी पार्टी की तरफ से ना हो। अपने इस्तीफे की खबर पर मंत्री संतोष मांझी ने दी सफाई। राजनीतिक गलियारों में जीतन राम मांझी के बेटे और बिहार सरकार में मंत्री संतोष मांझी के इस्तीफे की खबर अचानक से देखने को मिली, जिसके बाद इस मामले को लेकर खुद संतोष मांझी को सोशल मीडिया एक्स पर सफाई देनी पड़ी है। उन्होंने बताया कि मेरे इस्तीफे की खबर फैलाई जा रही है, जो बिल्कुल निराधार है। मैं एनडीए के साथ हूं और रहूंगा, किसी की बातों में आने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा कि लोभ, लालच, प्रलोभन की राजनीति को मैं चिमटे से भी नहीं छू सकता हूं। मुझे सत्ता से ज्यादा बिहार की परवाह है। आपका आशीर्वाद काफी है, कुर्सी तो आनी जानी है। बता दें कि संतोष मांझी को बिहार में अनुसूचित जाति और जनजाति विभाग की जिम्मेदारी सौंपी गई है। राजद ने इस पोस्ट के जरिए तेजस्वी का दिखाया दम। बिहार में महागठबंधन की सरकार टूटने के बाद अब एनडीए की सरकार बन चुकी है। अब इसी कड़ी में राजद भी लगातार अपने नेता तेजस्वी यादव को लेकर प्रचार प्रसार करने में जुटी है। बीते ही दिन राजद ने अपने सोशल मीडिया एक्स पर एक ट्वीट के जरिए कहा कि लाखों बहाली और नौकरियां प्रक्रियाधीन करने के लिए धन्यवाद तेजस्वी यादव जी। तेजस्वी जी द्वारा सारी प्रक्रिया पूरी करने के बाद अब सरकार शिक्षक बहाली का तीसरा और चौथा चरण यथाशीघ्र शुरू करे। आगे ट्वीट के जरिए तेजस्वी को लेकर कहा गया कि आपने कहा, आपने किया, आप ही करेंगे। बिहार की ललकार अब चाहिए बस तेजस्वी सरकार। कांग्रेस को सता रहा विधायकों के टूटने का डर। चुनाव के इस घड़ी में कांग्रेस को विधायकों के टूटने का डर सता रहा है, इसलिए कांग्रेस द्वारा इसलिए कांग्रेस द्वारा पार्टी विधायकों को दिल्ली से हैदराबाद भेज दिया गया है। अब 12 फरवरी को ही ये सभी विधायक विश्वास मत के लिए बिहार आएंगे। आपको बता दें कि जब से बिहार में सरकार का बदलाव हुआ है, तभी से कई कांग्रेसी विधायकों के पार्टी से अलग होने के कयास लगाए जा रहे हैं। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक 19 में से 17 विधायक कांग्रेस के हैदराबाद शिफ्ट हुए हैं। जीत हासिल करने के लिए भारत को 9 विकेट तो इंग्लैंड को चाहिए 332 रन। इंडिया और इंग्लैंड के बीच तीसरे दिन का मैच बीते ही दिन खत्म हुआ। इस दौरान एक विकेट पर सड़सठ रन इंग्लैंड का स्कोर रहा है। ऐसे में 332 रन इंग्लैंड को जीतने के लिए चाहिए होंगे, तो वहीं टीम इंडिया को जीतने के लिए 9 विकेट लेने होंगे। इस मैच के दौरान स्टंप्स के समय जैक क्रॉली 29 तो वहीं रेहान अहमद 9 रन पर नाबाद लौटे। वहीं इससे पहले 27 गेंद में से 28 रन बनाकर बेन डकैत आउट हो गए थे। अश्विन ने डकैत को पवेलियन भेजा। बता दें कि 255 रन भारतीय टीम ने दूसरी पारी में बनाए हैं और अब इंग्लैंड के सामने 399 रनों का लक्ष्य है। वहीं शुभमन गिल ने शानदार शतकीय पारी भारत के लिए खेली। इस दौरान उन्होंने 104 रन अपने नाम किए।
कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। 1970 में 5 फरवरी के दिन ही अमेरिका ने नेवादा में परमाणु परीक्षण किया था। 1971 में आज के दिन अपोलो 14 मिशन के अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा पर उतरे थे। उन्नीस सौ बानवे में 5 फरवरी के ही दिन भारतीय क्रिकेटर दिलीप वेंगसरकर ने अपना आखिरी टेस्ट खेलकर क्रिकेट से संन्यास ले लिया था। उन्नीस सौ छियानवे में आज के दिन पहली बार जीएम टमाटरों से बनी प्यूरी इंग्लैंड के बाजारों में बिकनी शुरू हुई थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में 5 फरवरी के दिन दक्षिणी अफ्रीका के राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला ने संसद में राष्ट्र को संबोधित करते हुए अपना आखिरी भाषण दिया था और उसी साल मई में उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। 2007 में आज के दिन भारत की सुनीता विलियम्स अंतरिक्ष में सबसे अधिक समय बिताने वाली महिला बनी थी। 2010 में 5 फरवरी के ही दिन भारतीय निशानेबाज अभिनव बिंद्रा ने नीदरलैंड इंटरनेशनल शूटिंग चैंपियनशिप में 600 में से पाँच सौ छियानवे अंक हासिल कर गोल्ड हासिल किया था। 2016 में आज के दिन वित्त मंत्रालय ने यूट्यूब चैनल लॉन्च किया था। गूगल ला रहा ये मजेदार फीचर। गूगल अब आम लोगों के जीवन में एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है। यह अमीर से लेकर गरीब हर वर्ग के जीवन में काफी अहम भूमिका निभाता है। गूगल भी अपने यूजर्स के लिए कई तरह की सुविधा लेकर आता है। इन्हीं में से एक है गूगल मैप्स। अब इसी के जरिए गूगल एक नया जनरेटिव एआई फीचर लाने की तैयारी कर रहा। इसकी मदद से यूजर्स को नई जगह खोजने में मदद मिलेंगी। इसके साथ ही आप इसमें फोटो, कैरोसेल और रिव्यू समरी के साथ साथ अलग अलग कैटेगरी में इन परिणामों को भी देख सकेंगे। बता दें कि इस बात की जानकारी गूगल ने अपने एक ब्लॉग पोस्ट में दी है। गूगल के एक दावे के मुताबिक एआई संचालित सुविधा आसानी से लोकेशन की खोज करने और मैप्स के साथ दुनिया की खोज करने में मदद करेगी। पीएम विश्वकर्मा योजना के तहत ये लोग कर सकते हैं आवेदन। देश के सभी वर्गों को आर्थिक सहायता देने के लिए केंद्र सरकार द्वारा कई तरह की योजनाएं चलाई जाती हैं। इन्हीं में से एक है पीएम विश्वकर्मा योजना। इस योजना के तहत बढ़ई नाव बनाने वाले, लोहार ताला बनाने वाले, सुनार, कुम्हार, मूर्तिकार, राजमिस्त्री, मछली का जाल बनाने वाले, पत्थर तोड़ने वाले, मोची, टोकरी, चटाई और झाड़ू आदि बनाने वाले, खिलौना निर्माता, नाई, धोबी, दर्जी और माला बनाने वाले को तो उन्हें 3 लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा। लोगों से Garib Kalyan Yojana की जानकारी लेने 9 फरवरी को गांव-गांव पहुंचेंगे बीजेपी नेता। बिहार में बीजेपी आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर तैयारी में जुटी है। बीजेपी ने इसी तैयारी के तहत बीते ही दिन भाजपा के प्रदेश कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित किया। इस दौरान भाजपा के प्रदेश उपाध्यक्ष मिथिलेश तिवारी ने जानकारी देते हुए कहा कि 8 फरवरी को श्री कृष्ण मेमोरियल हॉल में धन्यवाद सम्मान संकल्प सभा आयोजित होगी। फिर बीजेपी के नेता और कार्यकर्ता 24 घंटे के लिए गांव-गांव मतदान केंद्र पर प्रवास के लिए 9 फरवरी को जाएंगे। हम प्रतिदिन आपसे 5 ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए 5 सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, झारखंड मुक्ति मोर्चा के किस वरिष्ठ नेता ने झारखंड के नए मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है? ऑप्शन ए है चंपई सोरेन, ऑप्शन बी है हेमंत सोरेन, ऑप्शन सी है अमर कुमार बाउरी, ऑप्शन डी है राजेंद्र प्रसाद सिंह।
इसका सही उत्तर है चंपई सोरेन। दक्षिण भारत के दिग्गज किस अभिनेता ने अपनी नई राजनीतिक पार्टी तमिझगा वेत्री कड़गम लॉन्च की है? ऑप्शन ए है रजनीकांत, ऑप्शन बी है अल्लू अर्जुन, ऑप्शन सी है थलापति विजय, ऑप्शन डी है मुकेश बाबू। इसका सही उत्तर है थलापति विजय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा में भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है मुंबई, ऑप्शन बी है बेंगलोर, ऑप्शन सी है नई दिल्ली, ऑप्शन डी है लखनऊ। इसका सही उत्तर है नई दिल्ली। नगरों के प्राचीन और नए नाम में कौन सा मिलान सही नहीं है? ऑप्शन ए है उदंतपुरी और बिहार शरीफ, ऑप्शन बी है vaishali और Champaran, option B Vajrasan Bodh Gaya, option D है पाटलिपुत्र patna. इसका सही उत्तर है vaishali चंपारण। बिहार सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना 1931 में किसने की थी? ऑप्शन ए है रामवृक्ष बेनीपुरी, ऑप्शन बी है गंगा शरण सिन्हा, ऑप्शन डी है रामानंद मिश्रा, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है नंद कुमार सिंह, विकास दास, सुकुमार सिंह, राजीव कुमार, मुकेश, शिवानी कुमारी, मोहम्मद साकिर हुसैन, महिमा मनोज यादव, राजीव कुमार, कमलेश राम, उमेश ऋषिदेव, नौसाद रजा, भरत प्रसाद, पंकज कुमार दास, सुरेश ओरम, सादुल्ला पालवी, छोटू राजा, नंद कुमार राय, गोनर शर्मा, एस के सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, अपने बोर्ड परीक्षा को लेकर आपका क्या अनुभव रहा है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।